बाप का अरबों का बिजनेस छोड़कर क्रिकेटर बना ये प्लेयर। कहा, पापा मुझे देश के लिए खेलना है, पैसे तो आप कमा ही चुके। पिता कहते रह गए, संभाल लो बेटा अरबों का कारोबार, लेकिन इस खिलाड़ी ने मार दी एक पल में लात। अब इंडियन टीम में मचा रहे धमाल, वर्ल्ड कप में ठोक दिया शतक। टीम में शामिल होने के लिए बेलने पड़े थे पापर। केएल राहुल के आने से नहीं मिल रही थी जगह, लेकिन अब केएल राहुल के साथ मिलकर ही मचा दिया तहलका। आईपीएल में करता है इस टीम की कप्तानी, करोड़ों में लगी है बोली, इतना अमीर है कि टीम के खिलाड़ी मांगते रहते हैं उधार। ये खिलाड़ी जब भी मैदान पर आता है ताबड़तोड़ छक्के ही लगाता है और आज नीदरलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप के मुकाबले में ये बात फिर से साबित हो गया। विरोधी टीम के खिलाड़ियों को पूरे मैदान में गेंद उठाने के लिए चक्कर लगवाने लगा। गेंदबाज गेंद फेंकने से पहले ही खौफ खाने लगते थे। बड़े बड़े गेंदबाजों के धागे खोल देता था। इसके आगे तो इसी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के गेंदबाज भी पानी मांगने लगे थे। देश के लिए खेलने का था सपना, नहीं तो पिता के पास इतनी करोड़ों की संपत्ति थी कि कई क्रिकेटर्स को आईपीएल में अकेले ही खरीद लेते। आज जिस क्रिकेटर के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं उसके शानदार शतक को आपने नीदरलैंड के खिलाफ मैच में देखा है और उसे चौके छक्के लगाते हुए आपने देखा है। एक सौ सैंतीस के स्ट्राइक रेट से आज के मैच में उसने पाँच छक्के और दस चौके लगा दिए। सिर्फ चौरानवे गेंदों में एक सौ अट्ठाईस रन की पारी खेली। लेकिन उस बल्लेबाज का नाम बताए उससे पहले उसकी रईसी को देख लीजिए, जिसे देखकर आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे। जी हां, हम बात करें मौजूदा समय में भारतीय टीम में सचिन की तरह शानदार बल्लेबाजी करने वाले और लाखों भारतीय फैंस का दिल जीतने वाले श्रेयस अय्यर की। वही अय्यर जो मैदान पर काफी शांत दिखाई देते हैं और अपना गुस्सा गेंदबाजों पर निकालते हैं। बता दें कि श्रेयस अय्यर के पास इतना ज्यादा पैसा है कि वो अपनी पूरी जिंदगी बहुत ही शांत से बिता सकते हैं। दुबई में भी अय्यर के लिए घर खरीदना बहुत छोटी बात है। ऐसा इसलिए क्योंकि उनके पिता के पास अरबों रुपए हैं। उनके पिता एक बड़े उद्योगपति हैं और उनका कारोबार बहुत बड़ा है जो देश और विदेश तक फैला हुआ है। श्रेयस अय्यर की फैमिली काफी छोटी है। उनके पापा का नाम संतोष अय्यर और मां का नाम रोहिणी है। श्रेयस अय्यर की एक बहन भी है जिनका नाम श्रेष्ठा है और वो डांसर और कोरियोग्राफर हैं। पिता का सपना था कि इकलौता बेटा उनका बिजनेस संभाले और उसे ऊंचाई पर ले जाए। हालाँकि उन्होंने भी अपने दिल में एक सपना पाल रखा था कि काश उनका बेटा सचिन तेंदुलकर बन जाए, लेकिन बिजनेस को लेकर वो आगे पीछे हो रहे थे। पर नियति को कुछ और ही मंजूर था। पढ़ने लिखने में अच्छे श्रेयस अय्यर ने पिता से कह दिया कि पापा मुझे क्रिकेटर बनना है, आप बिजनेस खुद देखो। लेकिन उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि अय्यर का सपना था और पिता ने दिल पर पत्थर रखकर अय्यर को क्रिकेटर बनने दिया। उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि अय्यर का सपना था कि वो देश के लिए क्रिकेट खेले और पिता की पहचान की वजह से नहीं बल्कि वो अपनी पहचान से जाने जाए। इसलिए उन्होंने पढ़ाई के साथ साथ अपना पूरा ध्यान क्रिकेट पर लगा दिया। मुंबई के रहने वाले श्रेयस अय्यर की जिंदगी में तब नया मोड़ आ गया जब वो पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी प्रवीण आमरे के संपर्क में आए। प्रवीण आमरे ने श्रेयस अय्यर को क्रिकेट खेलना सिखाया और वही उनके कोच हैं। अय्यर की बैटिंग देखते हुए अक्सर प्रवीण आमरे उनसे कहा करते थे कि तू तो एकदम वीरेंद्र सहवाग की तरह खेलता है। कॉलेज से ही अय्यर की पहचान एक शानदार बल्लेबाज की हो गई। उन्होंने कॉलेज टाइम में ही अपनी टीम को कई सारी ट्रॉफी दिलवाई। श्रेयस अय्यर ने नवंबर 2014 में अपने लिस्ट ए क्रिकेट करियर की शुरुआत की और मुंबई के लिए खेलते हुए विजय हजारे ट्रॉफी में पहली बार पदार्पण किया। पहली बार में ही इस ट्रॉफी में उन्होंने करीब पचपन की औसत से दो सौ रन बनाए, जबकि 2014 और 2015 के रणजी ट्रॉफी में उन्होंने 50 की औसत से शानदार बल्लेबाजी की और दो शतक और छह अर्धशतक लगाए। इसी का नतीजा रहा कि 2015 में ही उन्हें दिल्ली की टीम ने खरीद लिया, जहाँ उन्होंने दमदार बल्लेबाजी कर सिलेक्टर्स का ध्यान अपनी तरफ़ खींच लिया, जिसके बाद एक नवंबर 2017 को उन्हें न्यूजीलैंड के खिलाफ डेब्यू करने का मौका मिला। इसके बाद अय्यर की ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए। कई मौके पर उन्हें टीम में शामिल किया गया और कई मौके पर बिठा दिया गया। करीब दस महीने तक टीम इंडिया से श्रेयस अय्यर बाहर रहे। फॉर्म साथ नहीं दे रहा था, लेकिन एनसीए में उन्होंने वक्त बिताया, खुद पर बहुत मेहनत की और अब वो एक स्टार क्रिकेटर के तौर पर उभर चुके हैं। बताया तो यह भी जाता है कि एक दौर श्रेयस अय्यर की लाइफ में ऐसा आया कि टीम इंडिया से बाहर जाने के बाद वो डिप्रेशन के शिकार हो गए थे, लेकिन इसके बावजूद इस खिलाड़ी ने हार नहीं मानी और खुद को काबिल बनाने पर मेहनत करता रहा। इसी का नतीजा है कि आज अय्यर को वनडे टीम में खूब मौके मिल रहे हैं और वो दमदार बल्लेबाजी कर खुद को साबित भी कर रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि श्रेयस अय्यर को महँगी और बड़ी गाड़ियों का बहुत शौक है, लेकिन वो गाड़ी अपने पिता के पैसों से नहीं बल्कि खुद के पैसों से खरीदते हैं। हाल ही में उन्होंने ढाई करोड़ की मर्सिडीज कार खरीदी है। श्रेयस अय्यर के पिता के बिजनेस को छोड़कर क्रिकेट खेलने के फैसले को आप क्या सही फैसला मानते हैं? और खास तौर पर नीदरलैंड के खिलाफ उनके शतक को देखकर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।